Hey guys, welcome back to the channel. दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने 25 सबसे ज़्यादा बिकने वाली एसयूवीज़ का सेल्स फिगर जाना था सितंबर 2023 का। और दोस्तों, इस वीडियो में हम सितंबर 2023 की 25 सबसे कम बिकने वाली कारों का सेल्स फिगर देखेंगे। सो दोस्तों, वीडियो काफ़ी अच्छा होने वाला है, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और हाँ दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं जिससे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचे। दोस्तों, बात कर लेते हैं 25वीं सबसे कम बिकने वाली कार की, तो वो रही सितंबर 2023 की M G Comet. M G Comet की 1020, 1020 यूनिट बिकी हैं। ये न्यूली लॉन्च है इंडिया में, जो कि एक ईवी है। लीस्ट सेलिंग के लिस्ट में 24वें पोजीशन पर है रेनो काइगर। काइगर की 980, 980 यूनिट बिकी हैं। काइगर का सेल्स फिगर 61, इकसठ परसेंट कम हुआ है। तेईसवें पोजीशन पर है टाटा हैरियर। हैरियर की 926, 926 यूनिट बिकी हैं। हैरियर का भी सेल्स फिगर 69, उनहत्तर परसेंट कम हुआ है। आगे बढ़ें, बात कर लेते हैं बाईसवें पोजीशन की, तो बाईसवें पोजीशन पर है एम जी एस्टर। एस्टर की 901, 901 यूनिट बिकी हैं। एस्टर का भी सेल्स फिगर 8% कम हुआ है। इक्कीसवें पोजीशन पर है X U V four hundred. X U V four hundred की 825, 825 यूनिट बिकी हैं। ये भी अभी जल्द ही इंडिया में लॉन्च की गई है। ट्वेंटीथ, बीसवें पोजीशन पर है रेनो क्विड। क्विड की 747, 747 यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर 63, तिरसठ परसेंट कम हुआ है सितंबर 2022 की तुलना में। उन्नीसवें पोजीशन पर है टाटा सफारी। सफारी की 516, 516 यूनिट बिकी हैं। टाटा सफारी का सेल्स फिगर 75, पचहत्तर परसेंट कम हुआ है। अठारहवें पोजीशन पर है C three Aircross. C three Aircross की केवल 400 यूनिट बिकी हैं। ये भी सितंबर 2022 में लॉन्च नहीं हुई थी। सत्रहवें पोजीशन पर है जीप कंपस। कंपस की 391, 391 यूनिट बिकी हैं। इसका भी सेल्स फिगर 36, छत्तीस परसेंट कम हुआ है सितंबर 2022 की तुलना में। सोलहवें पोजीशन पर है इन्विक्टो। इन्विक्टो की 389, 389 यूनिट बिकी हैं। ये भी इसी साल ही लॉन्च की गई है। पंद्रहवें पोजीशन की बात कर लेते हैं तो पंद्रहवें पोजीशन पर है टोयोटा कामरी। कामरी की 259, दो सौ उनसठ यूनिट बिकी हैं। टोयोटा कामरी का सेल्स फिगर दोस्तों 281, दो सौ इक्यासी परसेंट कम हुआ है। चौदहवें पोजीशन पर है हुंडई टूसॉन। टूसॉन की 237 दो सौ सैंतीस यूनिट बिकी हैं लास्ट मंथ सितंबर 2023 में। सितंबर 2022 के मुकाबले इसका सेल्स फिगर 43 तिरालीस परसेंट कम हुआ है। आगे बढ़ें, बात कर लेते हैं थर्टीन तेरहवें पोजीशन की। तो इस पोजीशन पर है M G Z S C V. M G Z S C V की 228 228 यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर 45 45 परसेंट कम हुआ है। बारहवें पोजीशन पर है एम जी ग्लॉस्टर। ग्लॉस्टर की 201 201 यूनिट बिकी हैं। ग्लॉस्टर का भी सेल्स फिगर 35 35 परसेंट कम हुआ है ईयर ऑन ईयर सितंबर 2022 के मुकाबले। ग्यारहवें पोजीशन पर है स्कोडा कोडियाक। कोडियाक की 191 एक सौ इक्यानवे यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर 169 परसेंट ज़्यादा हुआ है। आगे बढ़ें, अब बात कर लेते हैं दसवें पोजीशन की। तो दसवें पोजीशन पर है फोक्सवैगन टिगुआन। टिगुआन की 191, इसकी भी एक हज़ार इक्यानवे यूनिट बिकी हैं। इसका भी सेल्स फिगर 55 55 परसेंट ज़्यादा हुआ है। नाइन्थ पोजीशन पर है Citroen C three. C three की 179 एक सौ उन्यासी यूनिट बिकी हैं। इसका सेल्स फिगर हालांकि 87 सतासी परसेंट कम हुआ है। आठवें पोजीशन पर है आयोनिक फाइव। आयोनिक फाइव की 176 एक सौ छिहत्तर यूनिट बिकी हैं। इसका दोस्तों हम ईयर ऑन ईयर कंपैरिजन नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये सितंबर 2022 में लॉन्च नहीं हुई थी। सातवें पोजीशन पर है E C three. E C three का सेल्स फिगर 166 एक सौ छाछठ यूनिट रहा है। ये भी सितंबर 2022 में लॉन्च नहीं हुई थी इंडिया में। छठवें पोजीशन की बात कर लेते हैं तो छठवें पोजीशन पर है E V six. E V six की 150 एक सौ पचास यूनिट बिकी हैं। ये भी सितंबर 2022 में लॉन्च नहीं हुई थी। पाँचवें पोजीशन पर है महिंद्रा मराजो। मराजो की 144 एक सौ चौवालीस यूनिट बिकी हैं। मराजो का सेल्स फिगर 11 परसेंट कम हुआ है सितंबर 2022 की तुलना में। फोर्थ पोजीशन पर है टोयोटा हाइलक्स। टोयोटा हाइलक्स की 143 एक सौ तिरालीस यूनिट बिकी हैं। हाइलक्स का सेल्स फिगर 7050 सात हज़ार पचास परसेंट ज़्यादा हुआ है। आगे बढ़ें, अब बात कर लेते हैं थर्ड पोजीशन की। तो थर्ड पोजीशन पर है जीप मेरिडियन। जीप मेरिडियन की 90 नब्बे यूनिट बिकी हैं। हालांकि इसका सेल्स फिगर 82 बयासी परसेंट ज़्यादा हुआ है। और लीस्ट सेलिंग में सेकंड पोजीशन पर है कोना। हुंडई कोना की 69 उनहत्तर यूनिट बिकी हैं। इसका भी सेल्स फिगर 38 अड़तीस परसेंट कम हुआ है। और फर्स्ट पोजीशन पर है Citroen C five Aircross. C five. तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, जिससे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचे। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों का दिन शुभ हो। Thank you for watching.